नमस्कार डियर स्टूडेंट्स, वीडियो पर आप सभी छात्रों का स्वागत है। अब देख सकते हो जो ये मैं पेपर लेकर आया हूँ ये हिंदी Hindi Literature का पेपर है, 2023 का ही पेपर है। एक यूनिवर्सिटी के द्वारा यानी एमएलएसयू का पेपर है, एमएलएसयू के द्वारा लिया गया है। जो भी थर्ड ईयर के स्टूडेंट है, बीए थर्ड ईयर के स्टूडेंट है, प्राइवेट के स्टूडेंट है, उनका पेपर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर है, तीन घंटे का पेपर हुआ और ये हिंदी लिटरेचर फर्स्ट का पेपर है। देखिए सभी पेपर मैं आपके लिए अपलोड करने वाला हूँ, आप थोड़ा पेशेंस रखिए, सभी पेपर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी ये आपके दो पेपर मैंने इससे पहले हिस्ट्री फर्स्ट का पेपर अपलोड कर दिया है, अब ये हिंदी लिटरेचर का पेपर है, ठीक है। उस पेपर का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा, उस पेपर को जाकर भी देख लेना। आप टेंशन मत करना, सभी पेपर अपलोड होंगे, आप चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो, क्योंकि जो सिलेबस रहता है उसमें थोड़ा बहुत फेरबदल रहता है, बाकी सिलेबस सेम रहता है। तो पेपर को आपको इसको पूरा को पूरे को वॉच करना है और साथ में अपने जितने भी जिगरी यार है, दोस्त है या आपकी जो गर्लफ्रेंड है, सभी को आप शेयर करिए, ठीक है। तो यहाँ पर बात करते हैं, गर्लफ्रेंड को शेयर करना मत भूल जाना। अब तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुछ क्वेश्चंस के आंसर यहाँ पर मैं बता भी दूंगा और बाकी तो आपको खुद को भी पता होगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, कबीर के शिष्यों ने किस ग्रंथ का संकलन किया? आपको पता होगा कि कबीर के जो शिष्य है उन्होंने किस ग्रंथ का एक तरीके से संकलन किया था, वो आपको पता भी होगा जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं। देखिए कबीरदास के रचनाओं का संग्रह बीजक नाम से संकलित है। इसका संकलन धर्मदास ने, मतलब कि शिष्य ही हो सकता है उसका, कबीरदास का, कि धर्मदास ने सन चौदह सौ चौंसठ में किया। कबीरदास की भाषा को पंचमेल, खिचड़ी, सद्दू ककड़ी आदि नाम से अभिहित किया जाता है। शब्द में 115 पद है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जायसी की दो रचनाओं के नाम लिखिए। देखिए जायसी की दो रचना है, पद्मावत और सेकंड है अरवरावट, अरवरावट, ठीक है। पद्मावत और अरवराट, अरवरावट, ठीक है, नाम ही ऐसा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड नंबर का, सूरदास के पदों की दो विशेषताएं बताइए। इसके बाद जो फोर्थ क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। देखो मैं बता देता हूँ कि कल्पा कला पक्ष की दृष्टि से भी सूर का काव्य अनुपम प्रतीत होता है। अलंकार योजना, छंद योजना, भाषा तथा शैली का चरम उत्कर्ष सूर के काव्य में देखा जा सकता है। अलंकार योजना, सूर के ने अनेक अलंकारों का प्रयोग किया है। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा आदि अर्थालंकारों का सुंदर, स्वाभाविक, चमत्कारपूर्ण प्रयोग उनके पदों में देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलसीदास को लोकनायक क्यों कहा जाता है? यह आपको पता भी होगा कि तुलसीदास को लोकनायक क्यों कहा जाता है। देखो तुलसीदास को लोकनायक इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके इनके काव्य में आपसी समन्वय मिलता है। तुलसीदास के काल समय में समाज के हर क्षेत्र में आपसी द्वेष और वैमनस्य व्याप्त होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि मीरा के पदों के आधार पर उनके आराध्य का नाम और एक विशेषता बताइए।
देखो सीधी सी बात है, उनके आराध्य तो एक ही हो सकते हैं श्री कृष्ण, और उनके ए, मतलब कि आराध्य का नाम और एक विशेषता बताइए, ठीक है। ये आराध्य ये विशेषता आप देख लेना। ढोला मारू रा दूहा ग्रंथ किस रस की रचना है? ढोला मारू रा धुआ ग्यारहवीं शताब्दी में रचित एक लोक भाषा काव्य है। मूलतः दोहों में रचित इस लोक काव्य में सत्रहवीं शताब्दी में कुशल राय वाचक ने कुछ चौपाइयाँ जोड़कर विस्तार किया, यानी कुशल राय वाचक ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नहुस कौन थे? नहुस कौन थे? नहुस प्रसिद्धि चंद्रवंशी राजा पुरूरवा का पुत्र था और वृत्रासुर का वध करने के कारण इंद्र को ब्रह्मा ब्रह्मा हत्या का दोष लगा और वे इस महादोष के कारण स्वर्ग छोड़कर किसी अज्ञात स्थान में जा छुपे। इंद्रासन खाली न रहने पाए, इसलिए देवताओं ने मिलकर पृथ्वी के के धर्मात्मा राजा नहुस को इंद्र के पद पर आसीन कर दिया। तो नहुस वो थे, ठीक है। नहुस के रचनाकार का नाम बताते हुए उनका संक्षिप्त परिचय दीजिए, आपको खुद को देना है, ठीक है। अष्टछाप की एक विशेषता बताते हुए दो अष्टछाप के कवियों के नाम बताइए, ठीक है। देखिए दो अष्टछाप कवियों के नाम बताइए, क्या हो सकता है। नाइन के बाद टेन नंबर का क्वेश्चन है, व्यंजना शब्द शक्ति का परिचय और एक उदाहरण दे। व्यंजना शब्द शक्ति है उसका परिचय देते हुए देखो, व्यंजना शब्द शक्ति वहाँ प्रयुक्त होती है जहाँ वाक्य तो साधारण होता है लेकिन उसका प्रत्येक पाठक अथवा श्रोता के लिए अपना अपना भिन्न अर्थ होता है। इससे से उत्पन्न भाव को व्यंग्यार्थ कहा जाता है। सुबह के आठ बज गए, यहाँ वाक्य साधारण है लेकिन इसका प्रत्येक व्यक्ति के लिए भिन्न अर्थ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अंश के संदर्भ सहित व्याख्या करनी है। सेकंड क्वेश्चन है जो कि आप देख लेना, आपको पढ़ने में दिक्कत हो रही होगी लेकिन मैं आपको बोलकर बता रहा हूँ। थर्ड क्वेश्चन है, कबीर के काव्य में निर्गुण ब्रह्म की उपासना है, कथन को सिद्ध कीजिए। ये कथन आपको सिद्ध करना है, ठीक है। इक्कीस सेकंड की बात करते हैं, तुलसीदास सगुण भक्ति धारा के श्रेष्ठ कवि थे, कथन की विवेचना आपको करनी है, ये आप खुद से कर लेना, ठीक है। निम्नलिखित पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करनी है, आपको पद्यांश को पढ़कर जो इसकी व्याख्या है आपको खुद को करनी है। छठे नंबर का क्वेश्चन है, मीरा कृष्ण से अनन्य प्रेम करती थी, मीरा के पदों के आधार पर विवेचना करनी है, आपको अपनी नोटबुक मिल जाएगा। ढोला मारूरा धुहा में निहित भाव पक्ष के सौंदर्य को निरूपित कीजिए, आपको मिल जाएगा अपनी नोटबुक से। मैथिली शरण गुप्त विरचित नहुस खंड काव्य की आपकी जो कथा है उसको आपको लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नौवें नंबर का, निम्नलिखित पद्यांश के संदर्भ सहित व्याख्या करनी है, आप पढ़ भी सकते हो। उससे स्वर लहरी में लोट उठा गंधवाहा, चाह की सी आह उठी किंतु बन वाह वाह, चौक अप्सराएं उठ बैठी और झूमी वे, नुपुर बजा के ताल ताल पर घूमी वे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दसवें नंबर का, कृष्ण भक्ति धारा की विशेषताएं आपको बतानी है, लक्षण और व्यंजना शब्द शक्ति। अब देखो ये मैं आपको बता देता हूँ, लक्षणा और व्यंजना शब्द शक्ति के अंतर को उदाहरण देकर बताएं। अब ये मैं आपको बता देता हूँ, देखो जहां अभिधा तथा लक्षणा शब्द शक्ति केवल अर्थ पर आधारित होती है, वहीं व्यंजना शब्द और अर्थ दोनों पर आधारित होता है। जब तक अभिधा लक्षणा अपना काम करके विरत नहीं हो जाते, व्यंजना का काम आरंभ ही नहीं होता। उदाहरण जैसे सुबह के आठ बज गए, यह वाक्य साधारण है लेकिन इसका प्रत्येक व्यक्ति के लिए भिन्न अर्थ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मैं बता देता हूँ, जायसी की काव्यगत विशेषताएं बताइए, विशेषता क्या हो सकती है। देखो जायसी ने अलंकारों के प्रयोग में पूर्ण उदारता से काम लिया है, ये मैंने आपको बता भी दिया, ठीक है। तुलसी तुलसीदास राम के अनन्य भक्त थे, ये आपको पता होगा। चौदह क्वेश्चन है, सुंदरदास के काव्य के भाव पक्ष पर आपको प्रकाश डालना है, या आपको खुद से ट्राई करना। नहुस खंड काव्य का भाव पक्ष मानवीय सरोकार से संबंध है, इस कथन की आपको विवेचना करनी है, आपको खुद को इसकी विवेचना करनी है, ठीक है, ध्यान रखना, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सोलह नंबर का क्वेश्चन है कि भक्तिकालीन राजनीतिक सामाजिक परिस्थितियां भक्ति साहित्य की आधारित भूमि है, इस कथन को आपको सिद्ध करना है, ठीक है। ये आपका पेपर था जो कि पूरा कंप्लीट हो चुका है और आपसे रिक्वेस्ट है इस पेपर को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। 2023 का पेपर इसी प्रकार से आएगा। बाकी अगर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बोलोगे तो बाकी पेपर भी आपको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। 2023 का ही पेपर है, इस बार का ही पेपर मैंने अपलोड किया है। अब ये दोनों पेपर आपको सुबह मिल जाएंगे, ठीक है। अब रात को मैंने इनको बना लिया है और सुबह मैं इनको अपलोड कर दूंगा और कल के पेपर भी आपको देखने को मिल जाएंगे सुबह ही, ठीक है। कल के पेपर की जो क्वालिटी है वो अच्छी मिलेगी क्योंकि ये मैंने किसी एक स्टूडेंट से मंगाया है और जो ये पेपर है और जो पहला वाला पेपर है दोनों एम एल यू के है, मोहनलाल सुखोड़िया यूनिवर्सिटी उदयपुर के पेपर है, ठीक है। बाकी और पेपर भी आपको जल्द ही प्रोवाइड किए जाएंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आल।